नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम SJVN share का कंप्लीट एनालिसिस करेंगे। स्टॉक के अंदर काफ़ी समय से कंटिन्यूसली गिरावट हमको देखने को मिल रही है। एंड दोस्तों, ये गिरावट कितनी और हो सकती है, कहां पर आकर स्टॉक सपोर्ट ले सकता है, या फिर अगर स्टॉक के अंदर हम फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो हमारे लिए बेस्ट प्राइस क्या हो सकती है, उस पर कंप्लीट डिटेल में एनालिसिस करेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं जब भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ वो सबसे पहले आपको मिल पाए। एंड दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग सीखना चाहते हो तो आप लोगों की लर्निंग के लिए हमने लाइव क्लासेस स्टार्ट किए जिसको आप कंप्लीटली फ्री में भी ज्वाइन कर पाएंगे। फ्री में ज्वाइन करने के लिए या रजिस्ट्रेशन के लिए आप हमें व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हो। WhatsApp Number इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिलेंगे। सो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की करते हैं हम शुरुआत। दोस्तों, SJVN share की बात की जाए तो इस स्टॉक के अंदर जो हमको ब्रेकआउट देखने को मिला था, फोर्टी रुपीज़ से ब्रेकआउट हमको देखने को मिला था और इसने जो हाई लगाया वन सेवेंटी के आसपास का इसने हाई लगाया, तो लगभग इसने थ्री हंड्रेड परसेंट का यहाँ पर रिटर्न बनाकर अपने इन्वेस्टर को दिया है। और ये बिल्कुल जो तेजी आपको देखने को मिली, लगातार तेजी देखने को मिली। अभी करंट लेवल पर क्या स्टॉक के अंदर चल रहा है कि एक बार इसने हाई लगाने के बाद अब जो है हायर प्राइस के आसपास काफ़ी समय से स्टॉक जो एक रेंज में फंसा हुआ है। तो आप में से ऐसे बहुत सारे दोस्त होंगे जो इन्होंने हायर प्राइस के आसपास खरीदा होगा, एक सौ चालीस, एक सौ पचास या एक सौ बीस की रेंज में या एक सौ साठ की प्राइस पे आप लोगों ने स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट किया होगा और यहाँ पर आप लोग अब फंसे हुए हो, यहाँ से स्टॉक मूव नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, क्या इसमें फंडामेंटली वाइज फंडामेंटल अच्छे नहीं चल रहे हैं या फिर क्या चीज़ें हो रही है स्टॉक के अंदर, उस पर हम बात करने वाले हैं। स्टॉक का कंप्लीट एनालिसिस करेंगे। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हम समझेंगे कि रिसेंटली क्या हो रहा है। अगर करंट लेवल पर बात की जाए तो रिसेंटली स्टॉक के अंदर जो जितने भी पीएसयू स्टॉक हमको देखने को मिल रहे हैं उनके अंदर ऑलरेडी एक ज़बरदस्त तेजी हो चुकी है और लगभग सारे स्टॉक अभी जो है कंसोलिडेट करते हुए नजर आ रहे हैं। उसी तरीके से इस स्टॉक की बात की जाए तो ये भी स्टॉक अभी हायर प्राइस के आसपास कंसोलिडेट करता हुआ नजर आ रहा है। अभी दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि इसके रिसेंट के क्वार्टरली रिजल्ट कैसे हमको देखने को मिले उस पर हम बात कर लेते हैं। अगर मैं इसके रिसेंट के क्वार्टरली रिजल्ट की बात करूं तो लास्ट क्वार्टर के अंदर जो इनकी सेल थी वो चार सौ तिरासी करोड़ की सेल थी और इस बार की अगर इनकी सेल देखोगे तो आठ सौ सत्तर करोड़ की सेल है, यानी कि एक ऑलमोस्ट डबल होती हुई सेल हमको नजर आ रही है। तो ये स्टॉक के लिए काफ़ी अच्छा पॉजिटिव साइन है। इसका इंपैक्ट आने वाले टाइम पर आपको प्राइस के अंदर भी देखने को मिलेगा। एंड दूसरी चीज़ है कि इनके जो नेट प्रॉफिट की बात की जाए, लास्ट क्वार्टर में जो प्रॉफिट था इकसठ करोड़ का था और इस क्वार्टर में जो प्रॉफिट अगर आप चेक करोगे तो तीन सौ सत्तावन करोड़ का प्रॉफिट हमको देखने को मिला और after tax net profit company का देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं कंपनी प्रॉफिटेबल है और इस इस क्वार्टर के अंदर काफ़ी ज़बरदस्त इसने परफॉर्म किया है। लेकिन अगर मैं बात करूं जिस तरीके का इसने इस क्वार्टर में परफॉर्म किया है उस तरीके का प्राइस में अभी तक कोई इंपैक्ट हमको होता हुआ नजर नहीं आया है या फिर प्राइस ने उतना इतना अच्छा मूव नहीं किया है अभी तक। तो कहीं ना कहीं कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है, अच्छे क्वार्टरली रिजल्ट हमको रिसेंट के देखने को मिले। तो अब हम बात कर लेते हैं कि स्टॉक के अंदर हमारी प्लानिंग क्या हो सकती है, कहाँ से हम अगर स्टॉक के अंदर फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो हमारे लिए बेस्ट प्राइस कौन सी हो सकती है? तो रिसेंटली मैं बात करूँ तो कहीं ना कहीं प्राइस अगर देखोगे तो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हमेशा प्राइस जब भी आती है तो कहीं ना कहीं बॉटम पर आकर सपोर्ट लेती है। अभी रिसेंटली जो इसका बॉटम चल रहा है वो कहीं ना कहीं 120 से 130 की रेंज में हमको देखने को मिल रहा है। जब भी प्राइस इस लेवल पर आ रही है तो मार्केट यहाँ से हर बार बाउंस कर रहा है। और करंट में, करंट प्राइस पर अगर मैं बात करूँ तो फिर से प्राइस ने कहीं ना कहीं इसी लेवल के आसपास सपोर्ट लिया है। वन वन ट्वेंटी फोर का इसने लो लगाया है रिसेंटली दो दिन पहले, और अभी रिसेंटली देखोगे काफ़ी अच्छी ग्रीन कैंडल के साथ यहाँ पर क्लोज किया है। तो कहीं ना कहीं लो लेवल के आसपास काफ़ी अच्छी ग्रीन कैंडल बनती हुई नजर आ रही है। तो एक ही अच्छा सपोर्ट एरिया हमको देखने को मिल रहा है, क्योंकि ओवरऑल ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट दिख रहा है और ओवरऑल जो है प्राइस का भी रिसेंट लेवल पर जो सपोर्ट बन रहा है उस पर प्राइस जो है सपोर्ट लेती हुई नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं मैं यहाँ पर एक जोन बनाकर आपको दे देता हूँ कि इस जोन के ऊपर जो है कहीं ना कहीं 120 से लगाकर 125 या 130 की रेंज स्टॉक के लिए काफ़ी अच्छी रेंज है। एक सौ, एक सौ बीस से 125 की रेंज काफ़ी सही रेंज है। और अगर इसके नीचे प्राइस निकलती है, यानी कि मान लीजिए 120 के या इसके नीचे निकलता है, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होगा तो स्टॉक में करेक्शन हमको देखने को मिल सकता है। अदरवाइज स्टॉक इसके ऊपर है तो कहीं ना कहीं ये बॉटम इसका बनता हुआ नजर आ रहा है। और अगर यहाँ से अगर मार्केट में तेजी करना स्टार्ट करेगा तो स्टॉक फिर से कहीं ना कहीं आपको 160 170 की रेंज आपको आने वाले टाइम पर देखने को मिल सकती है। तो ऊपर में हम टारगेट लेके चल सकते हैं 160 टू 170 का लेवल, ठीक है। और करंट प्राइस में लगभग 30-40 पॉइंट का, लगभग 30-40 पॉइंट के आसपास का हमारा स्टॉक के अंदर टारगेट रहेगा। एंड अगर मान लीजिए कि ये ब्रेकआउट 170 का होता है तो स्टॉक में एक ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिलेगी। अगर आने वाले क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी अच्छे रहते हैं स्टॉक के तो डेफिनेटली 170 के ऊपर भी प्राइस निकलते हुए आपको बहुत जल्दी दिखाई दे सकती है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है यहाँ पर ध्यान रखना है कि 120 के नीचे अगर निकल रहा है स्टॉक तो फिर कहीं ना कहीं थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, स्टॉक के अंदर एक अच्छा करेक्शन हमको देखने को मिल सकता है। अगर 120 के नीचे निकलता है तो कहीं ना कहीं फिर 100 के आसपास ये प्राइस आपको बनती हुई नजर आएगी और 100 का लेवल होल्ड करेगा तो अच्छी बात है, अगर वो होल्ड नहीं करता तो फिर 80 की प्राइस नेक्स्ट इसका सपोर्ट एरिया रहने वाला है। I hope कि मैंने तीनों चीज़ें आपको क्लियर बता दी है कि कहाँ से ब्रेकडाउन होगा। 120 के नीचे अगर प्राइस निकलती है, इसके नीचे कैंडल क्लोज करके कंटिन्यू करती है तो फिर 100 के आसपास ये प्राइस आ सकती है। बाकी 120 से लगाकर 125 इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, एक अच्छा बॉटम हमको स्टॉक का ये देखने को मिल रहा है। अगर यहाँ से सपोर्ट लेकर ऊपर जा रहा है तो फिर 160 टू 170 हमारे लिए कहीं ना कहीं एक टारगेट प्राइस स्टॉक के लिए हो सकती है। I hope कि ये सारी चीज़ें मैं क्लियरली बता चुका हूँ किस तरीके से हमारे स्टॉक के अंदर प्लानिंग होनी चाहिए। I hope कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी, काफ़ी ज़्यादा सिंपल तरीके से मैंने चीज़ों को बताया। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि मैं जब भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपको मिल पाए। एंड दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो के अंदर।